बिहार की दर्गबंगा में वी आईपी सुप्रीमों के पिता के खून के मामले में बिहार पुलिस ने बड़ा खुलासा किया है पुलिस ने बताया कि पैसे के लेंदेन को लेकर आरोपियों ने इस घटना का अंजाम दिया था पुलिस ने बताया कि CCTV के अधार पर पुलिस ने आरोपियों को गिरफतार कर लिया है पुलिस की पूछताच में आरोपियों ने वारदात को कबूल करते हुए खून करने की वज़ा बताई वही अब पुलिस मामले से जुड़ी हुई गतियों को सुलजाने में लगी हुई है गिरफतार आरोपियों से पूछताच की बात पुलिस ने प्रेस वारता की और पताया मुकेश के पिता के गाओ के ही दो युवग जीवन साहनी के पास अपनी बाइक रखकर ब्याच पर कुछ पैसे उधार ले रखे थे सुमवार की राद लगबग 10 बजे के आसपास जब युवग दो अन्य लोगों के साथ अपनी रख्योई बाइक लेने आ है पैसे कम देने पर जितन साहनी और आरोपियों में विवात हो गया इस दोरान आरोपी युवकों ने चाकू से हमला कर जितन साहनी का कतल कर दिया पुलिस के मताबिक कि दो दिन पहले भी आरोपियों और जितन साहनी के बीच जगड़ा हुआ था उस समय आरोपी युवकों ने सबक सीखने की बात की थी पुलिस ने बताया कि आरोपी पहले से ही कतल करने का मन बना लिये थे इसके लिए वे घर से ही तयारी करके आये थे पुलिस ने बताया कि चारो आरोपीों के पास बड़ी वाली चाकू थी और आदे गंटे के अंदर घटना को अंजाम दिया आरोप्यो की पहचान जितंसानी के घर के बाहर लगे CCTV कामरा से हुई आरोप्यो के पहचान होने के बाद पुलिस ने उनके फोन नंमर के जरिये सभी आरोप्यो को लोकेशन ट्रेस करके उन पर दबीश बनाया और बीते मंगलवार देर रात तो गिरफतार किया वी आईपी चीफ मुकेस्थानी के पिता जितनसानी दर्बंगा के सुपोल सित अपने घर में अकेले ही रहते थे सत्तर वर्ष जितनसानी को देखरेक और खाना बनाने के लिए उनके साथ दो नौकर भी रहते थे हालागे खाना बनाकर खिलाने के बाद रात में ये दोनों नौकर अपने घर चले जाते थे उनके जाने के बाद जितनसानी भी गेट में ताला लगा कर अपने कमरे में आकर सो जाते थे वार्दात के दिन भी यही घटना करम हुआ चुकी आरोपियों को जितन सहानी का रूटीन मालुम था इसलिए वारदात को अंजाम देने के इरादे से ही दोनों नौकरों के जाने के बाद जितन सहानी के घर में गुसे थे